दोस्तों, अगर कोई एक इंसान दूसरे इंसान को मार दे इस बिलीफ के अंदर कि सामने वाला इंसान ह्यूमन बीइंग नहीं है, आदमी नहीं है, इंसान नहीं है, बल्कि एक घोस्ट है, भूत है, प्रेत है, तो क्या जिसने ये क्राइम किया है, जिसने ये एक्ट किया है, उसको मिस्टेक ऑफ फैक्ट का डिफेंस मिलेगा या नहीं मिलेगा? आज का जो हमारा केस है landmark judgment पर है, जो इसी कॉन्सेप्ट पर है। ये केस जाना जाता है ghost case के नाम से और केस का नाम है state of Orissa versus Ram Bahadur Thapa, 1960 Orissa high court. दोस्तों, इस केस के अंदर क्या हुआ कि एक गांव था, उस गांव के अंदर एक एरोड्रोम था। एरोड्रोम क्या होता है? जहां पर हवाई जहाज रहते हैं, उसके स्पेयर पार्ट्स वगैरह रहते हैं, हवाई जहाज से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं वो एरोड्रोम का एरिया होता है। और उस एरोड्रोम के आजू बाजू बहुत छोटी छोटी पगडंडियाँ थी और वो छोटी छोटी पगडंडियाँ एक गांव को दूसरे गांव से जोड़ती थी। और उस एरोड्रोम के आसपास जितने भी गांव थे उनके लोगों के अंदर ये अवधारणा फैली हुई थी कि इस एरोड्रोम में रात को, एरोड्रोम के पास जो पगडंडियां हैं यहाँ पर रात को भूत आते हैं। और जो ये सारा इलाका था, ये गांव थे, ये सारे आदिवासी बहुल इलाके थे। क्या हुआ कि इस एरोड्रोम के पास के एक गांव के अंदर एक ट्रेडर आता है अपने सर्वेंट के साथ, नेपाली सर्वेंट के साथ, Ram Bahadur Thapa के साथ। उसका पर्पस था कि यहाँ से हम स्क्रैप खरीद के लेके जाएंगे। अब रात हो गई, वो अपने वापिस अपने शहर नहीं जा पाए, तो वो गांव के ही एक ढाबे पर रुक गए। उसी ढाबे के अंदर पास के ही गांव का एक दूसरा व्यक्ति भी रुका हुआ था, क्योंकि वो अपने गांव नहीं जा पाया था क्योंकि रात को अंधेरा हो गया था और अंधेरे में एरोड्रोम के पास जाने की सोच भी नहीं सकते क्योंकि वहां पर तो भूत आते हैं, क्योंकि वहां पर ऐसी अवधारणा फैली हुई थी। अब जो ये नेपाली सर्वेंट था, इसने अपने मालिक को अपना विचार बताया कि चलिए रात को भूत देखने चलते हैं। जब यही बात ढाबे वाले को और जो दूसरे गांव के ट्रेडर को बताई तो उसने मना कर दिया, क्योंकि भूत है, भूत देखेंगे तो भूत को कैसे देखेंगे, भूत देखने जाएंगे तो वो हमें मार देंगे, खा जाएंगे, ये वो बहुत सारी चीजें, ठीक है। तो अब जो ये नेपाली सर्वेंट था ये कहता है कि चलिए आपको जो उसके बराबर जो पास के गांव वाला जो ट्रेडर था उसको कहता है कि चलिए आपको आपके गांव छोड़ के आते हैं, आप घर नहीं जा पाए ना। तो इस बात में वो आ गया और फिर ये चारों लोग, नेपाली सर्वेंट, उसका मालिक, ढाबे का मालिक और उसके साथ साथ जो पास के गांव का आदमी था, वो चले जाते हैं। और जब ये वापस उस इंसान को उसके घर पर छोड़ के आ रहे होते हैं, एरोड्रोम के पास की पगडंडियों पर चल रहे होते हैं, तो ये देखते हैं कि पास ही कुछ लाइटें चमचमा रही हैं, flickering, there were flickering lights. तो ऐसी सिचुएशन के अंदर जो नेपाली सर्वेंट था वो फटाफट से खुरकी निकालता है और खुरकी को इधर उधर चला देता है उन फ्लिकरिंग लाइट्स पर।
ऐसा चलाने के बाद तुरंत उसे किसी के चीखने की आवाज़ आती है, जिससे वो सेंसेस में आता है और टॉर्च ऑन करता है। टॉर्च ऑन करने के बाद ये देखता है कि ये भूत नहीं, ये तो ह्यूमन बीइंग थे। ह्यूमन बीइंग कौन? जो आदिवासी महिला थी, रात को लेंटर्न की लाइट के अंदर महुए के पत्ते इकट्ठे करने आए हुए थे। यहाँ पर यह बात ध्यान देने की है कि जो नेपाली सर्वेंट था उसके हाथ में टॉर्च थी और उसके साथ साथ मालिक के हाथ में भी टॉर्च थी, उनमें से किसी ने भी टॉर्च तब तक नहीं जलाई थी। ठीक है, जब ये केस ट्रायल कोर्ट के सामने आया तो ट्रायल कोर्ट के सामने प्रोसिक्यूशन ने ये दलील दी कि यहाँ पर जो अक्यूज्ड है, he did not act reasonably in good faith, he did not exercise due care and attention, क्योंकि उसके हाथ में टॉर्च थी, अगर वो टॉर्च एक बार भी जला देता तो ऐसा अपराध होने से बच जाता। कोर्ट ने, जो ट्रायल कोर्ट थी, उसने प्रोसिक्यूशन की इस दलील को एक्सेप्ट नहीं किया और एक्यूज्ड को सेक्शन 79 का बेनिफिट देते हुए एक्विट कर दिया। स्टेट ने अपील प्रेफर की हाई कोर्ट के अंदर। ओडिशा हाई कोर्ट के अंदर जब ये केस आया तो ओडिशा हाई कोर्ट को तीन लीगल इशू डिसाइड करने थे। पहला कि सेक्शन 79 का ट्रू इंपोर्ट क्या है, दूसरा क्या same standard of care and reasonable expect किए जा सकते हैं सब पर्सन, सब लोगों से अंडर दी ऑल सर्कमस्टांसेस, तीसरा क्या एक्यूज्ड को बेनिफिट दिया जा सकता है सेक्शन 79 का। अब इस केस के अंदर जो कोर्ट ने अपनी ऑब्जर्वेशन दी, ये दी कि जो एक्यूज्ड है Ram Bahadur Thapa, वो नो डाउट उसके हाथ में टॉर्च थी, अगर वो टॉर्च जलाता तो ये क्राइम नहीं हो पाता। मगर कोर्ट ने फिर ये बोला कि उसको तो मन में कहीं ये डाउट ही नहीं था कि ये लोग ह्यूमन बीइंग भी हो सकते हैं, इंसान भी हो सकते हैं। वो तो मन में सेट करके आया था कि पगडंडियों पर एरोड्रोम के आसपास उसको रात को भूत ही मिलेंगे। और इसके साथ साथ आपको ये भी पता है कि वो उन दो लोगों के साथ आया था, अपने मालिक के साथ और ढाबे के मालिक के साथ। अगर इन तीनों लोगों का आप इंटेलेक्ट लेवल कंपेयर करेंगे तो आप ये देखेंगे कि जो सर्वेंट है उसका लोअर इंटेलेक्ट होगा और मालिक का ऑब्वियसली क्योंकि वो ट्रेडर है तो उसका हायर लेवल का इंटेलेक्ट होगा। जब एक हायर लेवल के इंटेलेक्ट वाले इंसान ने भी ड्यू केयर एक्सरसाइज करते हुए इसको रोकने की कोशिश नहीं की जब वो खुरकी चला रहा था या भूत देखने का मन बना रहा था, तो आप एक लोअर इंटेलेक्ट वाले इंसान से कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? उसके तो मन के अंदर कहीं डाउट ही नहीं था कि ये ह्यूमन बींग्स हो सकते हैं। तो कोर्ट ने बोला कि आप सेम स्टैंडर्ड ऑफ केयर और अटेंशन एक्सपेक्ट नहीं कर सकते from all persons in all the circumstances. और जो सेक्शन 79 का ट्रू इंपोर्ट यही है कि अगर आपका गुड फेथ में ये बिलीफ है कि जो ये फैक्ट है मिस्टेकन जिसको आप कंसीडर कर रहे हैं सच होता तो रियलिटी में भी आपको कोई सजा नहीं होती। और जहां तक घोस्ट की बात है, घोस्ट को मारना law के अंदर जस्टिफाइड है। This thing was believed by the Nepali servant Ram Bahadur Thapa, who is the accused in the matter. So in this case court acquitted the accused Ram Bahadur Thapa and dismissed the appeal. तो ये दोस्तों आपका ghost case था। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। फटाफट से कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी फीडबैक जरूर दे दीजिए।